गुद्वर्णिंग स्टुडेंट्स मैं अजय कुमार आपका स्वागत करता हूं आपके अपनी यूटूब चैनल मैथ गेम पर लोग डाउनखे रहते अपने स्कूल में नहीं जा पा रहा है या फिर टूशन पर नहीं जा पा रहा है तो बच्चो मैं आप सब को दस्वी कक्षा का पूरा गनित क्लास टायंथ का मैथ आपको करवाने वाला हूं आप अच्छे से तैयारी कर सकेंगे तो बच्चों मैं चाहता हूँ कि आप अच्छे से तैयारी कर ले अपने मैथ की इस लोगडाउन के रहते आज का पहला चैक्टर जो मैं करवाने वाला हूँ वो है आपका सेकिंड चैक्टर पोलिनोमियल यानिके बहुपद आप सबको पूरा स्लेवस कराऊंगा तो धीरे-धीरे अपना पूरा कूर्स आप कर सकेंगे स्टार्ट करते हैं अभ्यास 2.8 से जिसमें पहली एक्सरसाइज हमारी है आप अपना गनित यानिके मैथ अपने पास रखे और एक कोपी पैन जरूर साथ रखे अगर कोई बात एकदम समझ ना आए तो वीडियो पाउस कर लीजिए रोक लीजिए और उसको ध्यान से नोट डाउन भी करते रहेंगे सीखते रहेंगे तो चलते हैं अपने ग्राफ की और पहला जो कुश्चन है पहला क्या इसमें कुश्चन ही एक है दो पॉइंट एक एक्सरसाइज में दग्राफ ओफ वाइज कोल टू पी एक्स और इन दा गिवन फिगर 2.10 बिलो फोर सम पोलिनोमियल पी एक्स पी एक्स क्या चीज आई हमारी ये रहने पोला पोलिनोमियल पी एक्स बहु पाद पी एक्स हैं सब्सक्राइब कर दिया हुआ है और इसमें बोला नंबर ओफ जीरो जो पीक्स पाइंड दा नंबर ओफ जीरो यह नॉफ जीरो क्या है नंबर ओफ जीरोज जो हिंदी मीडियों के सुटुडंट है वह भी अज़से सुन ले सुन्यकों की संख्या सुन्यकों की संख्या number of zeros करते हम इसको क्या है सुन्यकों की संख्या जहां पर पी एक्स के लिए दिया हुआ ग्राफ है y is equal to px y is equal to px मतलब y बनाबर px हमें दिया हुआ है बचों यह इट फॉंक्षन है जिसमें y बराबर px यानिके x का कोई function है जो की बराबर है y के अब हमें px के सुन्यक यानिके px के सुन्यकों की संख्या यानिके number of zeros हमें find करने है number of zeros का मतलब है ऐसी इस्थदी जहां पे y बराबर 0 है पी एक्स बराबर 0 है कहां कहां है वह हमें ग्याद करना है px के सुन्यकों की संख्या यानिके px का माल 0 कहां कहां पे है यानिके y 0 कहां कहां पे है तो देखते हैं y बराबर 0 कहां कहां पे है दो नोट कर लिए आप पहला नोट है मारा कि एक्स अक्स पर एक्स अक्स पर y का माल 0 होता है एक्स अक्स पर y का माल 0 होता है मतलब y is 0 at x-axis y is 0 at x-axis यह दिके यह हमारा x-axis है और यह हमारा y-axis है x-axis के उपर जहां भी हम पॉइंट लेंगे वहां पे always हमेशा y का मान हमारा 0 होगा और y-axis पर जाम लेंगे मारा x का मान 0 होगा दूसरा पॉइंट लीजिए आप y-axis पर x का मान 0 होता है बच्चों x-axis पर y का मान 0 मतलब y का मान 0 ही तो हमें निकालना है अपने पहले कोश्चन में कि y का मान 0 का पर x-axis पर अगर आप अपना मैत अपने पास रखे हुए हैं तो उसको जाम से देगे पहले वाली जो फिगर है उसमें आपको एक ऐसी फिगर दी गई होगी ऐसा ग्राफ दिया होगा और उसके उपर एक लाइन है कि यह आपको चैसे समझ में नहीं आ रहा होगा वीडियो को रोग करके आप इनको उतार लीजिए मैं मिटागर के दोबार समझा देता हूं कि इस वाइब पर अबर पी एक्स और माइब जीरो दमें क्याद कर वह है तो वाइब जीरो कहां पर एक सब्सक्राइब अब हमें पहली जो फिगर दी गई है वो इस तरीके कि दी गई है यह लाइन हमारी और यह लाइन क्या यह वाइन बराबर बी एक्स-ट बचों गया सुनना और की संख्याद करने है यह क्यान करने हैए तो हम कैसे करेंगे हमें एक बात देखनी ऑस में कि हमारी वाइब बढ़ पी एस वाली इन लाइंज हो है यह एक्स-को कितनी बाद टॉच कर रही है एक बार भी में तो यहां पर सुन्ने को की संख्या जिरो हो जाएगी सुन्ने को की संख्या यहां पर क्या हो जानी हमारी जिरो कोई टॉच नहीं कर रही तो हमारी सुन्ने को की संख्या यहां पर जिरो हो जाएगी बच्चों दूसरा जो हमारा फिगर है आप उसको यह बार देख लीजिए कि वहां पर पी-एक्स वाली लाइब कहां पर है कुछ ऐसे है यह हमारा वाई बराबर पी-एक्स है यह तो ग्राफ के अपर हम इसको देखेंगे हमें वाई बराबर पी-एक्स यानिके पी-एक्स के सुन्नेक निकालने है जिरो फाइंट दने है तो वाई की वैलू जीरो कहां पर होगी एक्सक्स पर और एक्सक्स को यह कितनी बार टच्च कर रहा है एक बार और तो नहीं करना नहीं के वाई एक बार टच्च कर रहा है एक्सक्स को तो यहां पर सुन्नों को कि सब्सक्राइए यानिके नंबर ऑफ जीरो हमारे कितने हो जाने हैं आई है वा यह एक हो जाएगा तिसरी पिगार आप देखिलीजिए इसरी फिगर कुछ ऐसी है वाई पर प्प्र प्यक्स क्या हमारे पास यहां ऐसी है कुछ बच्चों यहां पे हमें पी-एक्स के सुननों की संख्या याद करने है यह हमारा पी-एक्स है तो य की वेल्व जीरो कहां पे होनी है एक्स-क्स पे और एक्स-क्स को कितिने बाट तंच कर रहा है यह एक, दो, तीन तो यहां पे सुननों की संख्या हमारी तीन हो जाएगी अगे हम देखेंगे चोथा जो हमारा फिगर है उसमें वह य बराबर पी-एक्स कैसे दिया हुआ है एक्स-क्स को कितने बाट तंच कर रहा है एक, दो, तो यहां पे य की वैल्लू जीरो दो बार है क्योंकि वाई कमान जीरो एक्स पर होता है तो यह पर शुनो को कि संख्या कितनी हो जाएगे हमारी तो अंसर दो है उसके बाद उसके बाद नंबर पांच वाली फिगर कुण जी है यह वाल i holy कि दे मार्ट सक्राए एक, दो, तीम चाहरा है तो यहां पर वाई पर पी-क्स कितने सुने होंगे वाईए क скорее तो 1, 2, 3, 4 वार है तो सन्खों को कि संख्या हमारी चाहरर जाएगी इसके बाद लास्ट हमारा फिगर है इसी कोश्चन में वो कुछ ऐसे है टच है हमी यहां भी टच है का यहां पर याब खर्षांक Been कहीं हैं चाहरों कि और पक्रवास सनख्यां महीं हो जाता है कि और यह यह वांने से नौवार के का ने क्यात का पहली और पहली अक्सर्साइज है और पहली exercise पे number of zeros हमें find करने हैं यानिके सुन्यों को कि संख्या में गयाद करनी है वो भी y बराबर px यदि हमें यह कहता कि x बराबर p y यानिके x y का function है तो हमें number of zeros find करने है x बराबर p y के यानिके x की value 0 कहां कहां है x की value 0 y x पे x कमांद 0 होता है और x कमांद 0 y x पे होता है यानिके y x को एक पार टाज किया तो यहां पे x बराबर p y का एक सुन्यक है लेकिन इसमें पुछा y बराबर px बराबर 0 यानिके y कमांद 0 कहां कहां पे है एक दो तीन तीन वार है आशा करता हूँ यह पहला अभ्यास पहली अभ्यास आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी अब हम दूसरी अक्सरसाइज के लिए next वीडियो में लेके आएंगे आप सब के लिए बड़े ज्यान से समझिएगा बड़े ज्यान से सीखिए मैं आपको पूरा गनित इसी तरीके से करवाने वाला हूं और आप लोगों से गुजारिस है अगर आपको अगली वीडियो चाहिए तो आप लोग बैल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए गंडी को जरूर दबाईए और सब्सक्राइब कीजिए तभी आपको समय से अमारी द दन्लवादा